नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका आध्यात्मिक दोस्त acharya mohit और VEDSAR sansar में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, इस वीडियो सीरीज में हम मूलांक के आधार पर 2021 का भविष्यफल जान रहे हैं। आज का हमारा विषय मूलांक 3 वाले जातक के लिए 2021 का वर्ष किस प्रकार का रहेगा यह है। दोस्तों, किसी भी जातक का मूलांक के जीवन को बहुत ही गहन रूप से प्रभावित करता है। Jyotish Shastra का बहुमूल्य अंग है अंक शास्त्र। जिस प्रकार प्रत्येक रंग, गंध, रस आदि अनेक चीजों के प्रतिनिधित्व ग्रह होते हैं, उसी प्रकार प्रत्येक अंक के भी एक प्रतिनिधित्व ग्रह होते हैं। यदि आपका जन्म 3 तारीख, 12 तारीख, 21 तारीख या फिर 30 तारीख को हुआ है तो आपका मूलांक 3 है। 3 के अधिपति देवता बृहस्पति ग्रह माने गए हैं, अर्थात आप बृहस्पति ग्रह से प्रभावित व्यक्ति हैं। और वर्ष 2021 को जब हम सम करते हैं तो यह 5 अंक आता है, अर्थात 2021 बुध ग्रह का वर्ष है। जिस प्रकार पूर्व का वर्ष 2020 राहु ग्रह का वर्ष था, उसी प्रकार 2021 बुध ग्रह का प्रतिनिधित्व करता है। मूलांक 3 वाले जातक के लिए 2020 का समय बहुत ही अच्छा नहीं होगा, क्योंकि राहु और बृहस्पति का संबंध बहुत ही अशुभ माना गया है। वैसे तो दोनों के मध्य जो संबंध बतलाया गया है वो सम का संबंध है, ना ही मित्रता है ना ही शत्रुता है, जब हम पंचधा मैत्री में देखते हैं। लेकिन बृहस्पति राहु का चांडाल योग बनने के कारण आपके ही थ्रू आपका अपना बुरा होगा। लेकिन यह फल 2020 का था। 2021 आपके लिए अच्छे खबर को लेकर आ रहा है। सफलता के अच्छे अवसर आपको प्राप्त होंगे। Jyotish Shastra में बृहस्पति को विद्या विवेक का कारक ग्रह माना गया है, विजडम का कारक ग्रह माना गया है, और बुध को बुद्धि का कारक ग्रह माना जाता है, आपके लॉजिकल स्किल्स का कारक ग्रह माना जाता है। इस लिहाजे से ज्ञान और बुद्धि का अद्भुत समन्वय इस वर्ष आपके अंदर देखने को मिल सकता है। एक ओर जहां लौकिक दुनिया में आप अपनी बुद्धिमत्ता का भरपूर इस्तेमाल करेंगे, वहीं दूसरी ओर आपके अंदर आध्यात्मिकता का ज्ञान प्राप्त होना आरंभ हो जाएगा। आपके अंदर आध्यात्मिकता के प्रति जिज्ञासा बढ़ जाएगी। दोस्तों, मैं आपको बतला दूं कि बृहस्पति और बुध का संबंध गुरु शिष्य का संबंध है, लेकिन कई सारे ऐसे मैथोलॉजिकल स्टोरीज हैं जिससे यह पता चलता है कि बुध और बृहस्पति एक साथ एक समय पर वर्कआउट नहीं कर सकते हैं।
बुध का अपना दायरा है काम करने का, बृहस्पति का अपना दायरा है काम करने का। बुध ग्रह आपको बुद्धि, इस फिजिकल वर्ल्ड से रिलेटेड जो भी लॉजिक चाहिए, जो भी बुद्धि चाहिए, जो भी स्किल्स चाहिए, वो आपको प्रोवाइड करते हैं। आपका कम्युनिकेशन स्किल्स हो, आपका राइटिंग स्किल्स हो। लेकिन बृहस्पति से आपको यूनिवर्सल ज्ञान की प्राप्ति होती है, आपको ब्रह्मांड ज्ञान, आपको ब्रह्म ज्ञान की प्राप्ति होती है, जिससे आप आत्मा, ईश्वर, आत्म अनुभूति, इन चीज़ों के ऊपर सोच पाएं, इन चीज़ों के ऊपर विचार कर पाएं। इस फिजिकल वर्ल्ड से जो उठा हुआ चीज़ है, जो पारलौकिक चीज़ है, उन चीज़ों का ज्ञान बृहस्पति देते हैं। और यहाँ पर ही समस्याएं उत्पन्न होती हैं, क्योंकि इन दोनों के मध्य टग ऑफ वार हो सकता है यदि किसी व्यक्ति के कुंडली में बृहस्पति और बुध का अच्छा योग नहीं बना हुआ है, या फिर किसी ना किसी प्रकार से दोनों ग्रह पीड़ित हैं, या फिर दोनों में से कोई एक ग्रह पीड़ित है, तो आप इन दोनों के मध्य समन्वय को नहीं बना पाएंगे। शास्त्रों के मतानुसार बुध और बृहस्पति का संबंध स्वर्ण को भी मिट्टी बना देता है, अर्थात कि बुध ग्रह अपने बुद्धि से, अपने लॉजिकल एबिलिटीज से, अपने लॉजिकल स्किल्स से आध्यात्मिक ज्ञान को नहीं समझ पाते हैं, आध्यात्मिक ज्ञान की प्राप्ति नहीं कर पाते हैं, क्योंकि अध्यात्म को समझने के लिए हमें अपने तर्क शक्ति से भी ऊपर उठने की आवश्यकता है। इसलिए आपको चाहिए कि आप अपने तर्क शक्ति को एक तरफ रखें, अपने आध्यात्मिक शक्ति को, अपने आध्यात्मिक ज्ञान को एक तरफ रखें, दोनों को इंडिविजुअल रूप से सेग्रीगेट कर कर चलाएं, तभी आपको इस वर्ष अच्छी सफलता की प्राप्ति होगी, अन्यथा आप अपने तर्क वितर्क में ही फंसकर अपने को लॉस पहुंचा भी सकते हैं। करियर के दृष्टिकोण से यह वर्ष शिक्षक, पत्रकार और वकालत के पेशे से जुड़े हुए लोगों को राहत प्रदान करने वाला वर्ष साबित हो सकता है। ऐसे विद्यार्थी जो कॉमर्स से जुड़े हुए हैं, जो सिविल सर्विस या फिर उनकी प्रतियोगिता से जुड़े हुए हैं, किसी प्रकार के कॉम्पिटिटिव एग्जाम से जुड़े हुए हैं, जो कि कॉमर्स से रिलेटेड हो, जो कि आईएएस, आईपीएस या फिर किसी प्रकार के सिविल सर्विस, यूपीएससी, आपके स्टेट के सर्विस कमीशन आदि से जुड़े हुए हैं या फिर उनसे अच्छे परिणाम प्राप्त करना चाहते हैं, तो निश्चित तौर पर यह वर्ष आपको सफलता अर्जित करवाने में कारगर सिद्ध होगा। सरकारी सेवा से जुड़े लोग इस वर्ष अंत अंत में पदोन्नति के साथ अपने कार्यस्थान से लाभ की प्राप्ति करेंगे, साथ ही उनका स्थान परिवर्तन का भी योग बनता है। दाम्पत्य जीवन के दृष्टिकोण से देखा जाए तो पति पत्नी के मध्य आपसी साझेदारी और आपसी तालमेल में उत्कृष्टता होगी, वह अपने चरम पर होगा और यही कारण है कि आपका पारिवारिक माहौल भी अच्छा ही बना रहेगा।
प्रेम में डूबे युगल जोड़ी या फिर कपल्स साल के अंत अंत तक पारिवारिक सहमति के साथ विवाह के बंधन में बंधते भी नजर आ रहे हैं। और विशेष तौर पे मूलांक 3 वाले जातक यदि आप पुरुष हैं और यदि आप विवाह के आकांक्षी हैं तो जल्द ही आप इसी वर्ष में विवाह भी कर लेंगे, आपकी विवाह भी संपन्न होगी। और ऐसे अभिभावक या फिर ऐसे पेरेंट्स जो अपनी पुत्री की शादी, स्पेशली अपनी पुत्री की शादी को लेकर परेशान थे, उन्हें मई और जुलाई के महीने के बीच-बीच में आपको सफलता प्राप्त हो जाएगी। श्री गणेश और माता दुर्गा की आप आराधना करते रहें। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से बात करते हैं। बृहस्पति ग्रह आपके संपूर्ण बॉडी में लीवर को बड़े रूप से प्रदर्शित करता है। लीवर के कारक ग्रह हैं बृहस्पति। तो बृहस्पति और बुध का संबंध आपको लीवर से रिलेटेड प्रॉब्लम्स क्रिएट कर सकता है। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से बुध और बृहस्पति का संयोग लीवर को आंशिक रूप से प्रभावित करता हुआ नजर आ रहा है और आपको लीवर से रिलेटेड, पेट से रिलेटेड अपच जैसी समस्याएं उत्पन्न हो सकती है और आपको इसमें ध्यान देने की आवश्यकता है, नहीं तो प्रॉब्लम बढ़ सकता है आगे चलकर। तो दोस्तों, यह था मेरा विश्लेषण मूलांक 3 वाले जातक के लिए 2021 का वर्षफल किस प्रकार का रहेगा। तो दोस्तों, जैसा मैंने आपको बतलाया कि बृहस्पति और बुध का संबंध को हमें बहुत ही केयर करने की आवश्यकता है, क्योंकि जो हमारा ज्ञान विज्ञान है वही परम ज्ञान नहीं है। जो हमारा आध्यात्मिक ज्ञान है, जो हमारा मौलिक ज्ञान है, वह परम ज्ञान है जिसके कारक ग्रह बृहस्पति ग्रह है और बुध ग्रह आपके ज्ञान विज्ञान के कारक ग्रह हैं। तो हमें अध्यात्म को और ज्ञान विज्ञान को मिक्स मैच नहीं करना चाहिए और इसको करने के लिए आपको अपने मन पर नियंत्रण करना होगा और उसके लिए आप योगा प्राणायाम अवश्य करें। यह उपाय मूलांक 3 वाले जातक के लिए है। आप नित्य ही योगा प्राणायाम करते रहें, पूजन पाठ से भी जुड़े रहें, अपने वर्क स्थान में भी फुली डिवोट होकर काम करें। प्रत्येक बृहस्पतिवार विष्णु सहस्त्र नाम स्तोत्र का पाठ आप अवश्य करें। भाग्य के दृष्टिकोण से देखा जाए तो यह वर्ष आपके लिए बहुत ही अच्छे भाग्य को लेकर आ रहा है। 75% भाग्य आपका साथ देगा। आपके लिए शुभ दिन बृहस्पतिवार और शनिवार है। शुभ रंग पीला और ब्लू है। उसी प्रकार शुभ दिशा उत्तर पूर्व दिशा है, अर्थात ईशान कोण है, नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन है। तो दोस्तों, यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो आप हमारे चैनल को Subscribe करें, हमारे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और यदि आप हमारे से कांटेक्ट करना और यदि आप हमारे से कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो आप हमारे से डायरेक्टली कांटेक्ट कर सकते हैं। आपको ऑनलाइन कंसल्टेशन प्रोवाइड किया जाएगा। और यदि आप हमारे जयपुर के कार्यालय में आकर मिलना चाहते हैं तो उसके लिए भी आप अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। हम मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।